हेलो दोस्तों, मैं हूं अमित और आज एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं अपने बेसिक excel माइक्रोसॉफ्ट excel के इस फिफ्थ पार्ट के अंदर, जिसमें आज हमारे पास अगेन कुछ टॉपिक्स है कंप्लीट करने के लिए। तो दोस्तों आज आपको बताना चाहूँगा कि इस कोर्स के साथ आज हम सीखेंगे कुछ ऐसे टॉपिक्स जो कि हमारे इस बेसिक excel को कम्प्लीटली आज फिनिश कर देगा, ख़त्म कर देगा। और जिसे कंप्लीट करने के बाद, सीखने के बाद आप 100% कॉन्फिडेंट हो जाएंगे आराम से कि जब भी आप किसी ऑफिस में जाएंगे तो अब आपको कोई ये नहीं कह सकता कि आपको excel आता है क्या। आप तुरंत उसको बोलेंगे कि आपको बेसिक excel आता है, अब बताइए आप हमें क्या काम करना है, ठीक है। तो बेसिक excel का ये कोर्स आज हम कंप्लीट करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों इस बेसिक excel के फिफ्थ पार्ट यानी पाँचवें पार्ट को। तो देखिए इस पांचवें पार्ट के अंदर आज मैंने कुछ टॉपिक्स रखे हैं, आपको दिखाई दे रहा है नंबर वन पे रखा है merge and centre, and second number पे charts, third number is left and right and data validation और प्रिंट कमांड कैसे काम करती है। अगर आपने ऑफिस में काम करना है, ठीक है, तो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड है या पावर पॉइंट है या फिर आपका excel है, तो कोई भी प्रिंट तो आपको निकालना आना ही चाहिए, राइट। तो वो सब आज हम सीखेंगे कैसे निकालेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला वाला जो आपको कमांड दिखाई दे रहा है मर्ज एंड सेंटर, ये क्या होता है, ठीक है। तो मर्ज एंड सेंटर आपको दिखाई दे रहा है होम टैब के अंदर। अगर आप देखते हैं अपना ये ग्रुप जिसके अंदर मर्ज एंड सेंटर मेंशन है, जो है अलाइनमेंट, ठीक है, यानी कि वन टू थर्ड, थर्ड ये ग्रुप है जिसमें अलाइनमेंट है। अलाइनमेंट के अंदर आपको दिखाई दे रहा है रैप टेक्स्ट कैसे करते हैं, मर्ज एंड सेंटर। अगर मैं इस पर क्लिक करता हूं तो देखिए merge and centre, merge across, merge cells, unmerge, ठीक है। आपस में सेल्स को मर्ज करना है। जैसे आप, आपके पास कोई डेटा है, अगर आप उसको ऑर्गेनाइजिंग वे में डालना चाहते हैं, प्रॉपर ऑर्गेनाइज करना चाहते हैं, उसको डिजाइन करना चाहते हैं ताकि जिससे वो अच्छा दिखाई दे, ठीक है, तो आपको मर्ज एंड सेंटर आना चाहिए। उसको कैसे यूज़ करते हैं वही आज हम सीखने वाले हैं। तो चलिए करके मैं आपको दिखाता हूँ मर्ज एंड सेंटर को कैसे आज हम यूज़ करेंगे। तो आते हैं हम इस डेटा के ऊपर, ठीक है। अब इस डेटा पर हम आ गए हैं, तो यहाँ पे देखिए कैसे इसको यूज़ करेंगे मर्ज एंड सेंटर्स को। तो ये डेटा जो है मेरा यहाँ पे, अब मैं क्या करता हूँ इसके ऊपर है ना एक रो ऐड कर लेता हूँ। देखिए जैसे ये डेटा मेरे पास है, मैं कहता हूँ कि अगर ये किसी एक स्कूल का डेटा है तो मैं यहाँ लिखता हूँ स्कूल डेटा, ठीक है। अब स्कूल डेटा लिख दिया। अब मैं चाहता हूँ कि इसके अंदर ये ऐड हो जाए, ठीक है। ये देखिए मैंने इसको सेंटर में किया, अब सेंटर तो हो नहीं रहा है। मैं चाहता हूँ जैसे वन टू थ्री फोर ये चार सेल्स हैं मेरे। अब जैसे ये चार सेल्स में डला हुआ है ना, ऐसे ही इसको भी डालना चाहता हूँ, बट ये सेंटर में आए। बट सेंटर में कैसे आएगा, यहाँ पे तो एक ये जो देख रहे हैं अब लाइन, इस कॉलम की लाइन दिख रही है तो नहीं आ पाएगा। तो मैं क्या करूँगा, इसको यहाँ पे देखिए, इसको ये जो चारों सेल्स है ना, इन सबको सिलेक्ट कर लूँगा। सिलेक्ट कर लीजिए और मर्ज एंड सेंटर पे क्लिक कीजिए। देखिए now it's looking beautiful. अब अगर इसको मैं ऑर्गेनाइज करता हूँ, देखिए।
अच्छा लग रहा है। अगर आप चाहें तो इसको नीचे भी जाके वो कर सकते हैं, ठीक है। और इसमें मर्जन क्लिक करेंगे फिर से, ये देखिए प्रॉपरली इसने लिया ना, और यहाँ से इसको अलाइनमेंट के इसी ग्रुप के अंदर थोड़ा मैंने ऊपर कर दिया, तो ये हो गया स्कूल डेटा। देखिए अच्छा लग रहा है। तो यही excel का सबसे बड़ा फ़ायदा है जिसको आप यूज़ करेंगे इस तरीके से। स्कूल का डेटा बना दिया। अब मैं चाहूँ तो इसके अंदर कोई कलर भर सकता हूँ यहाँ से, ठीक है। अच्छा लग रहा है ये, ठीक है। इसी तरीके से काम करता है। अगर अब मैं इससे बात करूँ अनमर्ज सेल्स, अगर अनमर्ज करनी है आपको, आपको लगा कि नहीं यार सही नहीं लग रहा है, इसको हटाओ, अलग सेल में डालना है, तो मैं इसे अनमर्ज कर दूंगा यहाँ से। जैसे आप इसको अनमर्ज करेंगे तो ये अनमर्ज हो जाएगा यहाँ से, ठीक है। अनमर्ज करने के लिए क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे आएंगे अनमर्ज करेंगे, लेकिन अभी हम सारे के सारे ऑप्शंस एक एक करके पहले चेक करेंगे कैसे ये काम करते हैं। मर्ज एंड सेंटर, हमने सारे के सारे सेल्स मर्ज कर दिए आपस में, ठीक है। अब क्या करना है, मर्ज अक्रॉस। अब देखिए मर्ज अक्रॉस के अंदर से क्या किया, ये ऊपर चला गया, ये देख रहे हैं सेंटर और इसके अंदर। अब फिर से आता हूँ इसके ऊपर, मर्ज सेल्स, मर्ज सेल्स करना सेम चीज़, ठीक है। अनमर्ज कर दिया, ये देखिए अनमर्ज करेंगे तो फिर फिर से वहीं चला जाएगा। अब ये ऐसे क्यों दिखाई दे रहा है, क्योंकि मैंने इसका साइज़ बड़ा कर दिया था, तो साइज़ मैं अगर इसका छोटा करूँगा तो ये फिर से वही हो जाएगा, ठीक है। इसने सबसे कोने में डाल दिया उसको, यानी कि इस सेल में डाल दिया। देखिए इस सेल में और इसके नीचे भी एक सेल है जो मैंने मर्जन सेंटर पे क्लिक करा था सबसे पहले, इसको अगर मैं हटाना चाहूँगा तो ये हटा देगा। तो एक एक करके ये सारी जो आपने कंडीशन लगाई होंगी, मर्ज किए होंगे सेल, वो सारे सेल्स हटा देगा। उसे कहते हैं अनमर्ज करना। अनमर्ज कहाँ से होगा, यहाँ से होगा। इसी को कहते हैं मर्ज करना, ठीक है। जैसे ये चार कॉलम्स मेरे पास हैं, इन चार कॉलम्स के अंदर भी अगर आप चाहें कुछ मर्ज करना चाहते हैं, लेट सपोज ए और नंबर फिफ्थ जो हमारी रो है, अगर आप इसको इसके साथ मर्ज करना चाहेंगे तो मर्ज में मैं आपको एक बात बता दूं, जो दो अलग अलग वैल्यू है ये एक ही हो जाएगी, यानी कि एक वैल्यू को आप मर्ज कर सकते हो। ऐसा नहीं हो कि ये सारे आपने एक साथ मर्ज कर दिया। अगर मर्ज करेंगे इसके अंदर जो कंटेंट होगा, जो टेक्स्ट वैल्यू होगी या जो न्यूमेरिकल वैल्यू होगा, वो एक ही वैल्यू रह सकती है एक ही सेल की। अब वो आपको डिसाइड करना है कौन सी। जैसे ये स्कूल था तो स्कूल के अंदर ये सारा अगर आप मर्ज कर देंगे तो सेल्स को मर्ज करेगा, डेटा वही का वही रहेगा जो आपको ऑलरेडी है, ठीक है। तो ऐसे हम यूज़ करते हैं इस मर्जन सेल्स को। तो फिलहाल अब मैं क्या करता हूँ, उसको यहाँ पे आके डिलीट कर देता हूँ, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट कौन सा है, चार्ट्स का। तो देखिए डेटा मेरे पास है, चार्ट्स को कैसे हम प्रिपेयर करते हैं। आप जब कभी भी कोई प्रेजेंटेशन देना चाहते हैं ऑफिस के अंदर, अगर आपके पास कोई लेंथी डेटा है या फिर आप डेटा को ईजी तरीके से समझना चाहते हैं कि भाई इस डेटा को समझना है, कैसे समझे। अब देखिए ये तो मेरे पास एक छोटा सा डेटा है। लेट सपोज अगर आपके पास डेटा काफ़ी बड़ा होता है, टेन थाउजेंड सेल्स में होता, टेन थाउजेंड रो एंड कॉलम्स में होता, तो आप इसको ऐसे ड्रैग करके देखते रहते हैं, यूँ जाते इधर फिर इधर आते, ठीक है, नीचे जाते ऊपर, तो वो that's not a good way, ठीक है। तो कैसे करना पड़ेगा आपको, आपको आना सीधा इंसर्ट टैब के अंदर। इंसर्ट टैब में आने के बाद आपको दिखाई देगा चार्ट्स का एक ग्रुप। अब देखिए सबसे इजी तरीका है इसको चार्ट के अंदर कन्वर्ट करने का, क्या करना है, रिकमेंडेड चार्ट। अब आपको क्या करना पड़ेगा, लेट सपोज मैं इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ डेटा को, जो मेरा डेटा है सिलेक्ट कर लिया मैंने। रिकमेंडेड चार्ट्स, लाइन चार्ट्स जो होंगे यहाँ पे, कुछ नहीं करना, चार्ट्स के ऑप्शंस आपको दिखाई दे रहा, आपको कैसे अच्छा लगता है चार्ट, कैसे देखना चाहते हैं, तो आप इसको उस तरीके से फॉर्म में, उस फॉर्म में देख सकते हैं, ठीक है। जैसे मैं लाइन वाले चार्ट पे क्लिक करता हूँ, देखिए इंसर्ट कॉलम एंड बार, तो मैंने इस पर क्लिक किया। अभी डिज़ाइन पूछ रहा है आपसे, देखिए ये मैंने यहाँ पे क्लिक कर दिया तो ये चार्ट आ गया इसका, देख रहे हो। ये मार्क्स इसने यहाँ पे लिख दिया, आ, ये 120, ये जो होगा इसका क्या लिखा है इसने यहाँ साइड में जो हमारे ये दे रखे हैं ना, हाँ ये मार्क्स हैं, ठीक है। ये जो मार्क्स हैं ये इसने लिख दिया है, सारे मार्क्स इसके इसके साइड में हो गए, देख रहे हो चार्ट का, इस तरीके से ये इसने लिख दिए हैं। और ये सारे जो सब्जेक्ट्स हैं नीचे बता दिए, जो सीरियल नंबर हमने बनाए हैं वो भी सीरियल नंबर इसने नीचे डाल दिए हैं। तो ये एक तरीका है इसका चार्ट का, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, इसको फिर से सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो जो आपको चार्ट चाहिए फिर से हम इंसर्ट में जाते हैं। कहने का मतलब है देखिए पाई चार्ट आप बना सकते हैं, ये वाला चार्ट बन जाएगा, ये देख रहे हो आप। अब इसके अंदर आपको कितना भी बड़ा डेटा हो, छोटे से चार्ट के अंदर आपको दिखा देगा। चार्ट को हम यूज़ ही इसीलिए करते हैं ताकि सारी चीज़ों को अच्छे से हाईलाइट करे और कंपोज करे, मतलब छोटे एक होता है ना, एक छोटे फॉर्म में डाल दे उसको, ठीक है। तो वैसा करे ये, तो ऐसा हो चुका है आराम से। देखिए ये वाला चार्ट अगर बनाना चाहूँ तो ऐसा भी बन सकता है, इस पे आएंगे ऐसा बन सकता है। ये ये थ्री डी पाई चार्ट है, देखिए ये भी ऐसा हो गया, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि बहुत ही आसान है, आपको किस तरीके का चार्ट बनाना है ये आपको ऑप्शन सारे देगा, आपको बस डिसाइड करना है कौन सा बनाना है एंड then आप इसको बना सकते हैं, ठीक है। तो ये हमारा चार्ट हो गया। लेफ्ट एंड राइट फंक्शन क्या होती है दोस्तों, ये बड़ी इंपॉर्टेंट है। बेसिक excel की अगर हम बात करें तो लेफ्ट एंड राइट फंक्शन तो आपको आनी ही चाहिए। अब लेफ्ट एंड राइट फंक्शन होती क्या है, ठीक है, इसको समझते हैं आज। अब जैसे ये डेटा हमारे पास है तो मैं क्या करता हूँ, इसके अंदर कुछ फ़ोन नंबर्स ऐड कर देता हूँ, ठीक है। फ़ोन नंबर्स ऐड कर देता हूँ और करता हूँ मैं डमी नंबर कुछ ऐड, जैसे double nine double nine one eight two five O O nine, ठीक है। डमी नंबर से गाइज इनको ट्राई मत करना, ये मेरे नंबर होंगे नहीं, उल्टा सीधे नंबर होंगे, <laughs> तो I am not responsible for all of them, ठीक है। और कुछ भी डाल दीजिए यहाँ पे, ये चलो ये नंबर मैंने लिख दिया, अब यहाँ पे आया ये सब नंबर लिख दिया मैंने, कोई भी मतलब आ, कहने का मतलब ये है, ये सब लिख दिया, ठीक है। ये आ गया एग्जाम्पल के लिए। अब देखिए इनके अंदर प्लस का निशान दिखाई दे रहा है आपको, तो सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, राइट क्लिक करेंगे और राइट क्लिक करने के बाद इनको फॉर्मेट सेल्स पे क्लिक करेंगे और नंबर सिलेक्ट करेंगे ताकि ये जो ये प्लस के साइन दिखाई दे रहा है ना ये हट जाए, और यहाँ पे ज़ीरो सिलेक्ट करेंगे ताकि ये नंबर्स की वैल्यू ले ले। अब देखिए यहाँ पे इसने सारे नंबर्स ले लिए, ठीक है। अब मैं कहता हूँ कि यार इसके अंदर मेरे ना फ़ोन नंबर है, मतलब देखिए इसके अंदर भी कुछ एक्स्ट्रा डिजिट्स मैं ऐड कर देता हूँ। तो आप कहेंगे कि यार इसके अंदर ना एक्स्ट्रा नंबर ऐड हो गए हैं बट इनके अंदर फ़ोन नंबर भी हैं। कैसे? जैसे आप कहते हैं कि यार जो स्टार्टिंग है ना इससे इसके लेफ्ट साइड से अगर मैं 10 नंबर हटाऊं तो वो फ़ोन नंबर है, बाकी के बाद में जो नंबर है ना वो गलत ऐड हो गए हैं, पता नहीं क्या किसी ने ऐड कर दिया है, वो गलत हो गया ऐड। तो स्टार्टिंग के 10 नंबर मेरे को चाहिए, अगर मेरे को हर सेल्स में से स्टार्टिंग के 10 नंबर मिल जाएँ या बारह नंबर मिल जाएं या जितने भी नंबर आपको चाहिए उतने नंबर मिल जाएं, तो आपका एक जो नंबर आपको चाहिए वो मिल जाएगा। हालांकि देखो फ़ोन नंबर तो दस ही होते हैं, बट मैं कह रहा हूँ कि अगर फ़ोन नंबर ना रह के आपको कोई और नंबर चाहिए और आप कहते हैं कि यार स्टार्टिंग के चौदह नंबर में चाहिए, सोलह नंबर में चाहिए, जो मेरे लिए इंपॉर्टेंट है, वो कैसे मिलेंगे, तो उसके लिए यूज़ होगा लेफ्ट एंड राइट का फंक्शन। ठीक है, लेफ्ट फॉर्मूला। अब क्या करेगा लेफ्ट फॉर्मूला, देखिए यहाँ पे देखते हैं। अब यहाँ पे आएंगे हम इज इक्वल टू का साइन लगाएंगे। अब मैं लिखूंगा अपने कीबोर्ड से लेफ्ट और मैं ब्रैकेट को स्टार्ट करता हूँ, तो यहाँ पे मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। बहुत ही सिंपल है, देखिए फॉर्मूला दे दिया आपने, ठीक है। अब ब्रैकेट मैंने स्टार्ट कर दिया। अब वो कह रहा है टेक्स्ट बताइए अपना, यानी आपका जो कंटेंट है क्या है वो। अब चाहे वो आपका टेक्स्ट है चाहे वो न्यूमेरिकल नंबर है, इसको उससे कोई मतलब नहीं है, बस ये पूछ रहा है कि क्या है आपका, सिलेक्ट कर लीजिए। तो मैंने वो सिलेक्ट कर लिया है, देखिए जो ये हाईलाइट भी कर रहा है। उसके बाद मैं क्या करूँगा, मैं कॉमा लगा दूंगा। अब कॉमा लगाने के बाद ये कह रहा है नंबर बताइए मुझे कितने नंबर लेफ्ट साइड से आपको चाहिए। तो मैं कहता हूँ कि अब जैसे मोबाइल नंबर लेते हैं तो दस मोबाइल नंबर, दस डिजिट होते हैं मोबाइल नंबर में, तो मैंने लिखा टेन, ब्रैकेट को क्लोज कर दिया एंड एंटर। देखिए अब इसने क्या किया, स्टार्टिंग के दस नंबर ले लिए। अगर आप चाहें तो इसे काउंट कर सकते हैं, तो ये दस नंबर ही होंगे। अब जितने भी नंबर इसमें दस है नीचे, अगर आप उसको यहाँ से आते हैं ड्रैग करते हैं, कंट्रोल डी करते हैं, तो ये स्टार्टिंग के दस नंबर ले लेगा। ठीक है दोस्तों, ऐसे करते हैं लेफ्ट फॉर्मूला का यूज़। यानी कि अगर, हाँ, अगर आप चाहें तो मतलब कि मैं कहता हूँ कि ये तो सिर्फ न्यूमेरिकल नंबर है, अगर आप चाहें तो टेक्स्ट में भी ये वैसे ही काम करेगा। ठीक है, अब जैसे मैं कहता हूँ I just wanna do that, ठीक है, ये मैंने सारा एक साथ लिख दिया। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे आता हूँ, फिर से एक फॉर्मूला लगा लेता हूँ लेफ्ट वाला, लगा लिया, ब्रैकेट स्टार्ट, ये सिलेक्ट कर लिया और कॉमा लगा दिया। अब मैं कहता हूँ स्टार्टिंग के फाइव जो मेरे को लेटर्स है वो चाहिए, ब्रैकेट क्लोज कर दिया एंड एंटर कर दिया। देखिए आ गया ना फाइव। ठीक है, तो ये बड़ा अच्छा है, बड़ा आसानी से काम कर रहा है। अब राइट फंक्शन क्या होती है, राइट बिल्कुल सेम तरीके से काम करता है। यहाँ से आपने लेफ्ट के टेन डिजिट्स लिए हैं, उसके अंदर क्या करना है, राइट के टेन डिजिट्स लेने हैं। कैसे करते हैं देखिए, स्टार्ट करते हैं। इज इक्वल टू का साइन, अब मैं लिखूंगा राइट, राइट का मतलब फंक्शन, और मैंने लगाया ब्रैकेट, फिर से मैंने कंटेंट सिलेक्ट कर लिया, जो हमारा जो टेक्स्ट है वो सिलेक्ट कर लिया मैंने, टेक्स्ट है ये नंबर्स हैं, उसके मैंने कॉमा दे दिया। अब मैं कहता हूँ पहले हमने लेफ्ट से लिया था, अब मैंने राइट से लेना है। अब मैं कहता हूँ राइट के अगर फाइव डिजिट्स मुझे चाहिए तो पाँच नंबर उठा लेगा ये, चाहे वो टेक्स्ट है चाहे वो न्यूमेरिकल नंबर है। ब्रैकेट क्लोज कर दिया और एंटर कर दिया। देखिए।
देख रहे हैं, इसने राइट के पाँच नंबर उठा लिए हैं। तो दोस्तों बहुत ही आसान था, ऐसे हम यूज़ करते हैं लेफ्ट एंड राइट फार्मूला को आसानी से। अब हम आते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे, जो कि हमारा है data validation is very important guys. Data validation आपको आना चाहिए, अगर आपको आता है तो आप बहुत ही अच्छा अच्छा काम इसमें कर पाएंगे, जिसमें आपको ऑफिस में नाम भी हासिल होगा, शोहरत मिलेगी, पैसा मिलेगा। <laughs> ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, कैसे करेंगे इसको। डेटा वैलिडेशन। अब डेटा वैलिडेशन का मतलब क्या है? ये डेटा को ना वैलिडेट करता है। वैलिडेट क्या करता है, जैसे आपने कोई कंडीशन लगानी है किसी डेटा के अंदर की, आपने जैसे मैंने ये डेटा बना दिया ये वाला, ठीक है। अब मैं चाहता हूँ कि इसके अंदर कुछ पर्टिकुलर ऐसे मैं चेंजेस करूँ जो कोई और उसको छेड़ ना सके। अगर कोई और उसे छेड़ने की कोशिश करे तो उसको कोई एरर मैसेज दिखाई दे कि भाई ये मत कर, ठीक है, उसको कोई वार्निंग मिले, ऐसा कुछ हो जाए। या फिर मैं चाहूँ कि इस कॉलम के अंदर आ, क्या कर सकते हैं, जैसे कि मैंने सब्जेक्ट्स लिखे math, science, Hindi, bio, physics, तो ऐसा कुछ मैं वैलिडेशन लगा दूं कि जो सब्जेक्ट्स मैं चाहता हूं वो सब्जेक्ट्स ही आप इसमें लिख सकते हैं, अदरवाइज उसके अलावा ये कुछ और लेगा ही नहीं, ठीक है। आप एंटर ही नहीं कर सकते। कंडीशन होती है ना, आपने डेटा को सेव कर दिया, कोई उसमें टच नहीं कर सकता, कुछ नहीं कर सकता। और इसी तरीके से ये काम करता है जैसे न्यूमेरिकल नंबर्स में भी। अब मैंने कुछ वैल्यूज इसको दे दी कि भाई दस से लेके साठ या दस से लेके पचास तक, टेन टू थाउजेंड या एक से लेके हज़ार तक, जितना भी आप चाहें उसी के बीच में वैल्यूज़ कोई इसमें पुट कर सकता है या आप पुट कर सकते हैं, उसके अलावा कोई वैल्यू लेगा ही नहीं, ठीक है। उसे कहते हैं डेटा को वैलिडेट करना, डेटा वैलिडेशन कहते हैं, ठीक है। अब कैसे इसको हम यूज़ करेंगे देखिए, अब आते हैं सिंपल डेटा के अंदर, और इसके अंदर जो हमारा ग्रुप बनता है वो कौन सा ग्रुप बनता है, डेटा वैलिडेशन के लिए आपको ग्रुप इसमें देखना पड़ेगा कौन सा है। तो चलिए देखते हैं एक बार यहाँ पे डेटा के अंदर हम आए, sort and filter, data tools आया, तो यहाँ पे देखेंगे डेटा वैलिडेशन। अब इस डेटा वैलिडेशन से पहले याद है अगर आपको, हमने पहले फर्स्ट वीडियो के अंदर, सेकंड वीडियो के अंदर हमने फ्लैश फिल किया था, थर्ड वीडियो में रिमूव डुप्लीकेट्स किया था, ठीक है, फोर्थ वीडियो के अंदर तो कुछ और ही किया है, आ, अलग टॉपिक्स किए हैं। डेटा वैलिडेशन जो है हमारा आज ये पांचवा टॉपिक है, पांचवा हमारा पार्ट है ये बेसिक excel का, तो इसमें आज हम कंप्लीट करेंगे। तो देखिए मैं सिलेक्ट करता हूँ data validation. Data validation select करने के बाद अब देखिए ये आपको एक छोटा सा डायलॉग बॉक्स देगा ऐसे, जिसमें ऑप्शन है सेटिंग्स का, इनपुट मैसेज। इनपुट मैसेज वही है कि अगर आप किसी को वार्निंग देना चाहें कि भाई ये काम मत कर या फिर ये मैंने वैल्यू डाली हुई है इसको मत छेड़ो। एरर एरर अलर्ट, ये भी वही काम करता है, आपको एरर देगा, ठीक है, कि भाई ये मत करो, कुछ काम नहीं करने देगा दूसरे बंदे को, रेस्ट्रिक्ट करेगा, ये देखो क्रॉस का निशान, रेस्ट्रिक्ट कर देगा, काम नहीं करने देगा उसको, ठीक है। और यहाँ पे सिर्फ मैसेज दिखाएगा उसको, वो डाल सकता है बट उसको मैसेज दिखाएगा, ठीक है। अब सेटिंग्स में आते हैं, अब देखिए एनी वैल्यू, अब इसके अंदर मैं क्लिक करता हूँ तो होल नंबर्स हैं, डेसिमल लिस्ट है, ये सारे ऑप्शंस हैं आपके। मैं कहता हूँ कि अगर मुझे इस कॉलम के अंदर रेस्ट्रिक्शन लगानी है, डेटा वैलिडेशन करना है, तो अब इसमें क्या है, टेक्स्ट लिखा हुआ है, टेक्स्ट के अंदर क्या काम कर सकता है, एनी वैल्यू काम कर सकता है, ठीक है, लिस्ट काम कर सकती है, चाहे तो आप एनी वैल्यू या लिस्ट को आप यूज़ कर सकते हैं। होल नंबर कहाँ पे यूज़ होंगे, जहाँ पे न्यूमेरिकल नंबर्स होंगे। डेसिमल कहाँ पे होगा, जहाँ नंबर होगा, ठीक है। और डेट, डेट तो जनरल में आता है, डेट आप कैसे भी यूज़ कर सकते हैं। तो आप इसको यूज़ करेंगे कैसे, मैं आपको एक दो यूज़ करके दिखाता हूँ, ठीक। तो चलिए सीखते हैं डेटा वैलिडेशन क्या होता है। दोस्तों डेटा वैलिडेशन को यूज़ करने के लिए अब हमें क्या करना पड़ेगा, देखिए अब मैं आता हूँ यहाँ पर। अब मैं चाहता हूँ कि मैं डेटा वैलिडेशन में क्या कंडीशन लगाऊँ कि देखिए मैं यहाँ पे लिखता हूँ न्यू सब्जेक्ट्स, न्यू सब्जेक्ट्स की एक लिस्ट बनाऊंगा और डेटा को वैलिडेट करूंगा। कैसे, मैं चाहता हूं कि पहले तो मैं ऐसा काम कर देता हूं कि जो मैं सब्जेक्ट्स चाहता हूं ना वो ड्रॉप डाउन में ऑप्शंस आ जाएं सारे, यानी कि बार बार मुझे लिखना ना पड़े। यहाँ पर एक डायलॉग बॉक्स बने, उस पर क्लिक करूँ, जो अंदर ड्रॉप डाउन में होगा उसको सिलेक्ट कर लूँ, ठीक है। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, पहले मैं रेंज देता हूँ। मैं कहता हूँ कि मेरे को पहली दस जो रो हैं यहाँ पर मेरे को डेटा वैलिडेट करना है। डेटा वैलिडेशन पे आऊँगा, देखिए एनी वैल्यू, एनी वैल्यू में से मैं लिस्ट सेलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पर आता हूँ, देखिए मैं इसको नाम देता हूँ सीमा कॉमा रीना कॉमा राहुल, कोई भी नाम आप अगर डाल देते हैं, ठीक है, तो ये सिर्फ वही नाम लेगा, मतलब आपको ड्रॉप डाउन में ऑप्शन दे देगा आकाश, अमित, ठीक है, ये नाम डाल देता हूँ मैं। अब ये देखिए यहाँ तक इसने ड्रॉप डाउन बना लिया, देख रहे हैं यहाँ पर ये बॉक्स आ रहा है, छोटा सा दिख रहा है आपको। नीचे अगर आता हूँ तो नहीं आ रहा क्योंकि मैंने यहाँ तक इसको रेंज दी है। तो क्या करना पड़ेगा मुझे, यहाँ पे मैं नाम जो सिलेक्ट कर सकता हूँ, कोई भी नाम जो मैंने इसको कंडीशन में दे रखा है। देखिए दो नाम एक साथ आ रहे हैं क्योंकि मैंने कॉमा नहीं डॉट लगा दिया इसलिए इसने ले लिया। आपको कॉमा लगाना पड़ेगा, ठीक है। सीमा आप लिखना चाहे फिर से लिख सकते हैं सीमा। अगर मैं चाहता हूँ यहाँ पर मैं लिखा हूँ अनिल, देखिए नहीं लेगा ये, कुछ भी लिखेंगे आप नहीं लेगा क्योंकि आपने एक इसमें कंडीशन दे दी, आपने डेटा को वैलिडेट कर दिया कि भाई जो मैंने ड्रॉप डाउन में ऑप्शन दिया सिर्फ वही आने चाहिए। तो ऐसे काम करता है डेटा वैलिडेशन का ये वाला ऑप्शन। अब अगर मुझे इसको हटाना है, क्लिक करना है, इसको रिमूव करना है, तो क्या करूँगा, क्लियर ऑल कर दूंगा यहाँ पे आके और ओके कर दूंगा, ठीक है, हट गया। चलिए हटाता हूँ उसको। अब आता हूँ नेक्स्ट पे डेटा वैलिडेशन के ऊपर। अब मैंने क्या करा, एक लिस्ट वाला ऑप्शन तो मैंने आपको करके दिखा दिया कि आपको डेटा वैलिडेट करना है तो जो आप चाहते हैं कंटेंट, जो टेक्स्ट आप चाहते हैं वही टेक्स्ट वो दिखाए तो आप लिख सकते हैं। ऐसे आप डेट में कर सकते हैं, टेक्स्ट की लेंथ में कर सकते हैं, कस्टम कुछ करना चाहें होल नंबर में, ठीक है, तो होल नंबर में आपको यूज़ करके दिखाता हूँ कैसे करते हैं। देखिए अब होल नंबर में कंडीशन क्या है, वही जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि एक से लेके हज़ार तक आप वैल्यू डालेंगे तो आ सकती है, एक से लेके सौ तक, यानी कि आप जितनी चाहें। मैं कहता हूँ कि चार सौ निन्यानवे से पाँच सौ निन्यानवे तक आनी चाहिए। तो अब मैं क्या करूँगा, ये मैंने कॉलम सिलेक्ट कर लिया, कॉलम मैंने सिलेक्ट कर लिया। सिलेक्ट करने के बाद मुझे करना क्या होगा, डेटा वैलिडेशन पे आऊँगा, डेटा वैलिडेट किया, यहाँ पे आया और मैंने क्या किया, होल नंबर्स, ठीक है। नंबर मैंने सिलेक्ट किया कि इसमें नंबर से ही आएंगे। कंडीशन क्या होगी, टेन से लेके हंड्रेड तक के नंबर्स आने चाहिए और ओके कर दिया मैंने, ठीक है। अब देखिए इसके अंदर कंडीशन लगा दी मैंने, टेन टू हंड्रेड के नंबर्स होंगे वही नंबर आएंगे, तो इसमें ऑलरेडी टेन टू हंड्रेड ही है। अगर मैं यहाँ पर चाहूँ थाउजेंड लिखना तो नहीं लिख पाऊँगा। देखिए आपको रेस्ट्रिक्ट करेगा, आपको बताया कि आप नहीं लिख सकते क्योंकि यहाँ पे डेटा वैलिडेशन की कंडीशन लगी हुई है, डेटा को वैलिडेट किया गया है कि उसके अलावा आप डेटा इंसर्ट नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सेकंड ऑप्शन ऐसे काम करता है इसका। अब मैं आता हूँ, इसको सिलेक्ट करता हूँ, फिर से सिलेक्ट करने के बाद डेटा वैलिडेशन पे आता हूँ, क्लियर ऑल कर देता हूँ, तो इसको हटा दिया मैंने। अब ये वैलिडेशन जो मैंने हटा दिया है, ठीक है। अब फिर से डेटा वैलिडेशन पे आता हूँ, तो ये मैंने आपको यूज़ करके दिखा दिया। अब कहता है इनपुट मैसेज, इनपुट मैसेज अगर आप कुछ मतलब मैसेज डालना चाहें, कुछ अपीयर होना, कुछ मैसेज अपीयर हो जाए तो वो भी आप चाहें तो कर सकते हैं। When cell is selected show this input message, ठीक है। अब जैसे मैंने यहाँ पे लिखा वार्निंग, वार्निंग लिख दिया और मैंने यहाँ पे लिखा do not insert any value in the data, ये कमेंट मैंने लिख दिया। आप चाहे तो हिंदी में भी लिख सकते हैं इसको, हिंदी में भी ये काम करेगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे मेरा कर्सर सिलेक्टेड था ऑलरेडी। अब इसने यहाँ पे क्या लिखा, जैसे ही आप अपना कर्सर को यहाँ पे लाएंगे तो ये आप जो इसमें लिखना चाहेंगे लिख तो सकते हैं, बट आपको ये मैसेज देगा do not insert any value in the data, warning दे रहा है आपको, ठीक है। अब जैसे मैं यहाँ पे आया तो मैंने कुछ लिखा हंड्रेड और एंटर कर दिया, तो लिख तो दिया, लेकिन जब मैं कर्सर लाऊंगा तो आपको ये एरर मैसेज दिखाएगा इस तरीके का, तो ये आपको काम करने देगा बट ये आपको एक वार्निंग देगा, तो ये ऐसे काम करता है। फिर से मैं डेटा वैलिडेशन पे आता हूँ और सिलेक्ट करता हूँ इसको, क्लियर ऑल कर देता हूँ एंड ओके, तो अभी ये कंडीशन जो है हट गई है, ठीक है। तो डेटा वैलिडेशन पे आ जाते हैं। इनपुट मैसेज ऐसे काम करता है। एरर अलर्ट, एरर अलर्ट का मतलब क्या है, देखिए क्या कहता है, show error alert after invalid data is entered. अगर कोई अगर कोई डेटा आपने वैलिड किया या किसी और ने इनवैलिड डेटा को अगर एंटर कर दिया तो ये ऐसे काम करता है। स्टाइल क्या है, कह रहा है स्टॉप करेगा उसको, वार्निंग देगा, इन्फॉर्मेशन देगा, तो हम कहते हैं स्टॉप करेगा। टाइटल क्या होगा, टाइटल क्या होगा, वार्निंग लिख देते हैं इसके अंदर फिर से, error message stay away from my data <laughs> ऐसे लिखते हैं, stay away from my data, ठीक है। और मैं ओके कर देता हूँ। न्यू मार्क्स का मैंने एक न्यू कॉलम ऐड कर दिया। अब मैंने क्या किया, यहाँ पर आकर ना एक कंडीशन बनानी है कि इतने ही मार्क्स यहाँ पे आएंगे, ten twenty thirty forty fifty, eighty लिख देता हूँ, नाइन्टी कर देता हूँ। ये जो मार्क्स हैं इसको मैंने सिलेक्ट कर लिया। सिलेक्ट करने के बाद मैं कंडीशन में आया और मैंने ना यहाँ पे कंडीशन लगा दिया, क्या, होल नंबर्स के अंदर, जिसके अंदर जो कंडीशन होगी वो टेन से लेके हंड्रेड तक के जो नंबर्स होंगे वो अंदर एंटर होंगे। अब ये मेरी यहाँ पे कंडीशन है। अब मैं यहाँ पे अगर चाहूँ तो एटी थाउजेंड अगर लिखना चाहूँ तो नहीं लिख सकता हूँ क्योंकि ये नहीं लेगा, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ कि यार अगर आप इसमें कोई वैल्यू इंसर्ट करेंगे तो ये वैल्यू तो नहीं लेगा। अब मैं क्या कर सकता हूँ, देखिए यहाँ पे लिख देता हूँ फाइव थाउजेंड, इसको कॉपी करता हूँ यहाँ से, इसको आके यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ और आके मैं सेव कर देता हूँ। अब मैंने सेव कर दिया, देखिए ले लिया इसने, क्योंकि डेटा वैलिडेशन के इस रूल के अंदर कॉपी एंड पेस्ट काम नहीं करता है। तो इसमें आपको क्या करना पड़ेगा, अब मैं यहाँ पे आया, अब आपको चेक करना है कि यार आपके डेटा के अंदर किसी ने छेड़खानी तो नहीं की है, कुछ और वैल्यूज तो नहीं डाल दी है। तो आप क्या करोगे, डेटा वैलिडेशन पे आओगे, circle invalid data, circle invalid data पे आप क्लिक कर दोगे, ठीक है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आओगे आप और डेटा वैलिडेशन, उसके डेटा वैलिडेशन पे आ गया, यस डेटा वैलिडेट करना है आपको। अब आपको कंडीशन दिखाएगा, पहले आपको क्या कंडीशन आपने लगा रखी थी। अब वो कहता है कि क्या इस कंडीशन के हिसाब से आप कंटिन्यू करना चाहते हैं, ओके करना चाहते हैं। अब उसके बाद मैं यहाँ पे आता हूँ, सर्कल इनवैलिड, देखिए तो ये चेंज इसने दिखा दिया कि ये जो आपकी वैल्यू है ये चेंज की गई है। समझ में आया? नहीं आया समझ में? चलो एक बार फिर से करके देखते हैं, ठीक है। क्या करना है इसके अंदर, अब मैं आता हूँ यहाँ पर और सॉरी यहाँ पर आता हूँ, क्लियर वैलिडेशन सर्कल, इसको क्लियर कर देता हूँ, ठीक है। अब जैसे मैंने कहा मैं यहाँ पे कोई वैल्यू डालना चाहता हूँ नाइन्टी थाउजेंड, ये नहीं डालेगा, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, लेकिन अगर यहाँ पे नहीं इंसर्ट करने देगा तो मैं बाहर से कॉपी कर लेता हूँ, सात सेवन थाउजेंड हो गया, सात हज़ार कॉपी किया और मैं यहाँ पे आके पेस्ट कर दिया और आके सेव कर दिया। अब पता चलेगा, अब कैसे पता चलेगा, देखिए कंडीशन तो यहाँ पे लगा रखी है, कंडीशन लगी हुई है। तो अब यहाँ पर आना है, डेटा वैलिडेशन पे सिलेक्ट करना है, selection contain some cells without data validation settings, do you want to enter extend extend data validation to these cells, yes, okay कर दिया। ओके करने के बाद ओके कर दिया, ठीक है। अब आपको यहाँ पर आना है, छोटा सा जो ये डॉट है नीचे, सर्कल इनवैलिड डेटा, देखिए दो वैल्यूज जो है आपके डेटा के अंदर आपके बाद इंसर्ट की गई हैं, तो ये आपको इस तरीके से दिखा देगा। तो बहुत ही ईमानदारी से ये काम करता है यहाँ पे कि अगर आपके डेटा को किसी ने छेड़ा तो आपको आराम से दिखा देगा यहाँ पे आके। उसके बाद थर्ड ऑप्शन क्लियर वैलिडेशन, तो ये सर्कल्स हटाने हैं आपको तो ये हटा देगा सर्कल इस तरीके से। अगर आपको ये पूरा डेटा वैलिडेशन का जो फॉर्मूला है आपने जो सेट किया है, जो कंडीशन सेट की है, अगर आपको पूरी हटानी है तो डेटा वैलिडेशन में आप आएंगे, यहाँ पर आके क्लियर ऑल करेंगे तो सारी कंडीशंस जो है हट जाएगा, सारा डेटा वैलिडेशन हट जाएगा। दोस्तों इसके अंदर आज हमने सीखा डेटा वैलिडेशन कैसे काम करता है ये, ठीक है। अब वैलिडेशन के बाद आपने सारा काम कर लिया, अब आप देखेंगे कि प्रिंट कमांड कैसे काम करती है। लेट सपोज आपको इस डेटा का प्रिंट लेना है तो प्रिंट के लिए क्या करना है, सिंपली कंट्रोल पी प्रेस करना है आपको अपने कीबोर्ड से, और ये प्रिंट ले लेगा आराम से इजी तरीके से। यहाँ से देखिए प्रिंटर अगर आपका एडेड है तो ये प्रिंट आराम से ले लेगा। उसके बाद प्रिंट किया मैंने कमांड दे दी, यहाँ पे क्लिक करूँगा तो प्रिंट आ जाएगा क्योंकि मेरा प्रिंटर इसमें एडेड है ऑलरेडी। आपका प्रिंटेड प्रिंटर एडेड होना चाहिए। मैंने कैंसिल कर दिया। अब मैं क्या करता हूँ कि प्रिंटर आ गया तो देखिए यहाँ पर आपको अगर एक लाइन अगर दिख रही होगी तो इसने ना एक पेज की लाइन ले ली। देखिए पेज बना दिया, वन टू थ्री फोर, चार कॉलम्स हैं मेरे, इसने एक पेज बना दिया यहाँ पे और ये इस तरीके का प्रिंट निकाल के आपको देगा। अगर मैं कहता हूँ कि ये जो कॉलम है इसके साथ में कुछ और कॉलम ऐड कर देता हूँ, जैसे एज का एक कॉलम ऐड कर दिया और कौन सी क्लासेस में हैं बंदे, ठीक है, क्लास का एक ऐड कर दिया मैंने। इसके अलावा मैं कहता हूँ कि इनका स्कूल का नेम क्या है, मतलब ऐसे ही मैं कुछ भी ऐड कर रहा हूँ ताकि हम समझ सकें एक बार इसको। ये मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया और उसके बाद इनके टीचर्स के क्या नेम हैं, ठीक है, टीचर्स नेम डाल दिया। उसके बाद आप क्या कर सकते हैं, इनका बैच कोड क्या है, कोई बैच कोड बना रखा है इनका, तो ये सारे कॉलम हो गए। अब मैं कहता हूँ कि अगर मैं इन सब का प्रिंट लेना चाहूँ तो ठीक है, इनके अंदर क्या करता हूँ, फिलहाल मैं इनकी वैल्यूज़ सेम कर देता हूँ ताकि टाइम ज़्यादा ना लगे। देखिए वैल्यूज़ मैंने डाल दी है इनकी, ये आ गया। अब इतने कॉलम्स मेरे पास हैं, कितने कॉलम्स हैं हमारे पास, ये देखिए आठ कॉलम्स हमारे पास हैं। अब आठ कॉलम्स का हमें पूरा सिलेक्ट कर लिया। अब मुझे लेना है प्रिंट, कैसे ले सकता हूँ, कंट्रोल पी करूँगा तो देखिए यहाँ पर आप देखेंगे one two three four five six, छः कॉलम्स दिखाई दे रहे हैं, तो आठ क्यों नहीं आ रहे हैं, तो यही एक प्रॉब्लम है। अब हमें क्या करना पड़ेगा, सीधा इसका करने के लिए पेज लेआउट में आएंगे प्रिंट लेने के लिए। यहाँ पे देखिए मार्जिन्स का एक ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है। नॉर्मल में सारे पेपर ही होते हैं तो नॉर्मल आपका नॉर्मल है। ओरिएंटेशन पे पाएंगे अब, ये हमारा पोर्ट्रेट मोड के अंदर है। अगर मैं इसे लैंडस्केप कर दूं तो कोई आपको स्पेस दे देगा, थोड़ा सा उसको चौड़ा कर देगा, आपको जो एक्स्ट्रा कॉलम है ले लेगा ये, ठीक है। अब देखिए इसने क्या किया, इसने पेज को बना दिया यहाँ तक। ये लाइन आपको दिखाई दे रही है, थोड़ी सी हल्की सी लाइट सी लाइन है ये, तो ये लाइन आपको दिखाई दे रही होगी यहाँ पे, आई कॉलम के ऊपर बाहर लाइन आ गई। तो ये देखो इसने सारे कॉलम्स ले लिए, लैंडस्केप आपने जैसे किया कॉलम्स इसने ले लिए। अब मैं कहता हूँ अगर इससे ज़्यादा कॉलम्स हैं, कॉलम्स अगर आपके पास इससे भी ज़्यादा हैं तो क्या करोगे, तो फिर आपका एक तरीका है कि आप कॉलम्स को ऐसे छोटा छोटा कर सकते हैं, थोड़ा सा ना इनको इस तरीके से आ, छोटा कर सकते हैं इनका साइज़, तो भी आप प्रिंट आराम से निकाल सकते हैं, ठीक है। ऐसे फिर आपका प्रिंट निकल जाएगा। इसके अलावा हम यहाँ पे सीखेंगे साइज़ क्या है, तो आपका ए फोर का साइज़ पे लेना है तो साइज़ आप सिलेक्ट कर लेंगे, आपके प्रिंटर में कौन सा पेपर है उसके हिसाब से ये काम करेगा, जो आपका पेपर होगा आप सिलेक्ट कर लीजिए। प्रिंट एरिया क्या होता है, सेट प्रिंट एरिया। अब मैं क्या कहता हूँ कि मेरे पास ये कितने आठ कॉलम हैं, पर मैं कहता हूँ कि मैं यहाँ से सिलेक्ट करता हूँ और मुझे ये सिर्फ तीन कॉलम का ही प्रिंट चाहिए, पूरे पेज का नहीं चाहिए, इस पूरे पेज में से ये सिर्फ तीन कॉलम का प्रिंट चाहिए। तो मैं ये सिलेक्ट कर लूँगा यहाँ पे आके, ठीक है, और प्रिंट एरिया में आके सेट प्रिंट एरिया कर दूंगा। देखिए ये सेट प्रिंट एरिया जहाँ पर आप सेलेक्ट करके प्रिंट एरिया करेंगे ना तो ये वहीं का प्रिंट आपको दिखाएगा। अगर कंट्रोल पी करते हैं प्रिंट के लिए, देखिए ये तीन कॉलम सेलेक्ट करेगा और इनका प्रिंट निकाल देगा। ठीक है, ईजी है। उसके बाद आते हैं ब्रेक्स पे, तो ये पेज को ब्रेक्स कर देता है आपको। जैसे अभी मेरे पास पूरी एक शीट है, इस शीट के अंदर मेरे पास डेटा काफ़ी बड़ा है, तो मैं चाहता हूँ कि पूरे डेटा को ये तीन तरीके से प्रिंट निकाले, उसमें तीन पार्ट कर दूं मैं, वन टू थ्री, तीन पार्ट बना दूंगा। तो पेज इंसर्ट पेज ब्रेक करेंगे तो ये तीन पार्ट कर देगा इसके। देखिए आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा, जहाँ पे भी आप चाहें तो इसको तीन ब्रेक कर सकते हैं, तीन पार्ट ऐसे कर लेंगे और ये उस तरीके से प्रिंट कर देगा। तो कोई इसमें बड़ा काम नहीं है। ठीक है, रिमूव पेज ब्रेक, आपने जो इंसर्ट किए हैं पेजेस इसके अंदर, तो अगर आप चाहें तो उसको फिर यहाँ से रिमूव पेज ब्रेक कर सकते हैं और फिर रीसेट कर सकते हैं। अब मैंने इसको रीसेट कर दिया, तो अब इसने सारी कंडीशन हटा दिया, रीसेट हो गया। बैकग्राउंड पे अगर आप आते हैं तो बैकग्राउंड में देखिए आपको ऑप्शन देता है कि आप अपनी पिक्चर लगा सकते हैं। अगर आप कंपनी का कोई डॉक्यूमेंटेशन कर रहे हैं तो कंपनी का लोगो आप लगाना चाहें तो बैकग्राउंड में ये लोगो आपका लगा सकता है। सिंपल यहाँ पे फाइल आपको सिलेक्ट करनी है और फोटोज़ में जाके आप फोटोज़ क्लिक कर सकते हैं। ठीक है, अब आपको दिखा रहा है प्रिंट टाइल्स, तो प्रिंट टाइल्स इतना कोई भी आपका काम का चीज़ है नहीं है, तो इसको आप फिलहाल छोड़ दीजिए। ठीक है दोस्तों, ये था आज हमारे माइक्रोसॉफ्ट excel का बेसिक फिफ्थ पार्ट। इसी के साथ मैं आपसे बताऊंगा कि आपका आज बेसिक excel का कोर्स कंप्लीट हो चुका है। तो जो भी अगर नया साइन अप करना चाहते हैं advance excel के लिए, उसके लिए मैं आपको लिंक दे दूंगा, या आप चाहें तो मेरे सोशल मीडिया अकाउंट से, यूट्यूब से या फेसबुक से आप साइन अप कर सकते हैं। ठीक है, या वेबसाइट से भी आप इसको साइन अप कर सकते हैं advance excel के लिए। तो कैसा लगा आपको, आप चाहें तो इसमें कमेंट भी करके बता सकते हैं मेरे सोशल मीडिया के पेज पे, फेसबुक पे, यूट्यूब पे, किसी पे भी जाके आप कमेंट कर सकते हैं कैसा लगा आपको। प्लस में इसी के साथ में अगर आपको लाइव कुछ सपोर्ट चाहिए, कोई डाउट्स अगर आपको फिर भी रह जाते हैं, तो आप एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लीजिए, जो मैं आपको लिंक में ऑलरेडी दिया है। जब आप इसको साइन अप करे होंगे तो वहाँ पे आपको नाम दिखा दिया होगा, उस एप्लीकेशन को आप इंस्टॉल कीजिए और वहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा लाइव चैट करने के लिए। तो आप अपनी क्वेरी जो वहाँ पे लिख के फीडबैक फॉर्म फिल कर सकते हैं, तो वो वहाँ पे फिर मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा। ठीक है, तो दोस्तों आज के लिए सिर्फ इतना ही। अब मिलेंगे आपसे नेक्स्ट advance excel के कोर्स में। तब तक ये बेसिक excel आप अच्छे से कंप्लीट कीजिए ताकि आपको advance excel में कोई दिक्कत ना आए। अगर बेसिक आपका क्लियर होगा, फंडा आपका क्लियर है, डाउट्स क्लियर है, तब आपको एडवांस का excel काम करने में मज़ा आएगा और अच्छे से उसको आप सीख सकेंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। आज के लिए सिर्फ इतना ही। Thank you, धन्यवाद, बाय बाय।